हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबों के बीच। देखिए आज हम आपको बताएंगे कि j.p.university जो छपरा में है, यानी jai prakash नारायण यूनिवर्सिटी जो छपरा में है, उसका जो कोर्स आपका B.Ed.1st year का कोर्स जो फोर है लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम, उसका V.V.I question आया जो दो हज़ार इक्कीस में आपका है। देखिए इससे पहले हम कोर्स वन, कोर्स टू और कोर्स थ्री का हम गेस कर चुके हैं V.V.I question. आप प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ जाइएगा, j.p.university का प्लेलिस्ट खोलिएगा, वहाँ आपको V.V.I question मिल जाएगा पेपर वन टू थ्री का। देखिए आपको कुछ मतलब पूछना होगा तो इस नंबर पर व्हाट्सएप आपके व्हाट्सएप करके आप पूछ सकते हैं, पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर व्हाट्सएप आप करके पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप कीजिएगा पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर व्हाट्सएप कर लीजिएगा। देखिए आइए हम अब स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टार्ट करने से पहले आपको पैटर्न समझना होगा। देखिए जैसे कोर्स वन टू थ्री उसमें आपका पाँच यूनिट पढ़ना है, पाँच यूनिट में आपका दस क्वेश्चन आता है, यानी प्रत्येक यूनिट में आपका दो दो क्वेश्चन रहता है, जिसमें से आपको एक का जवाब देना रहता है, मतलब प्रत्येक यूनिट से एक एक क्वेश्चन का जवाब देना रहता है। देखिए कोर्स फोर फाइव सिक्स और सेवन जो आपका मेथड है, इसमें आपको तीन तीन यूनिट पढ़ना है, समझे, तीन तीन यूनिट पढ़ना है, इसमें तीन घंटा इसमें भी समय मिलता है, समझे। जैसे कोर्स वन टू थ्री में तीन घंटा मिलता है, कोर्स फोर फाइव सिक्स सेवन में भी तीन घंटा मिलता है। लेकिन देखिए यहाँ एक दिक्कत क्या है कि कोर्स तीन यूनिट में ही मतलब आपको पांच क्वेश्चन का जवाब देना है। तो कैसे देना है समझिएगा। देखिए प्रत्येक यूनिट में आपको तीन तीन क्वेश्चन दिया रहेगा, मतलब यूनिट तीन को है तो तीन तीन नौ, मतलब तीन तीन क्वेश्चन देगा तो कितना क्वेश्चन होगा, नौ क्वेश्चन आएगा। उसमें से आपको पाँच को देना था। देना कैसे है, देखिए प्रत्येक यूनिट में से तो आपको एक एक क्वेश्चन का जवाब देना ही है, मतलब तीनों यूनिट को आपको टच करना है। देखिए और जो यूनिट में आपका दो क्वेश्चन बच गया वो कोई यूनिट में से दे सकते हैं। मान लीजिए यूनिट वन में से एक क्वेश्चन दे दिए, यूनिट टू में से आप मतलब दूसरा यूनिट में से दूसरा क्वेश्चन के दे दिए, तीसरा यूनिट में से तीसरा क्वेश्चन का दे दिए, और देखिए अब बच गया दो क्वेश्चन, तो आप यूनिट वन में से दोनों क्वेश्चन दे सकते हैं जो बचा हुआ है दो क्वेश्चन, या यूनिट टू में से दोनों क्वेश्चन दे सकते हैं, या यूनिट थ्री में से दोनों। आपको मन है कि हम यूनिट एक से मतलब दे एक क्वेश्चन, यूनिट दूस, मतलब दूसरा यूनिट में से हम दूसरा दे, यानी कहने का मतलब कि एक एक यूनिट तो आपको सब में टच करना है, समझे, तीनों क्वेश्चन का। लेकिन दो क्वेश्चन बच जाएगा तो आप कोई भी यूनिट से लिख सकते हैं, दोनों क्वेश्चन एक ही यूनिट में से लिख सकते हैं या कोनो में से आप लिख सकते हैं, उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन प्रत्येक यूनिट से आपको एक एक क्वेश्चन पहले लिखना है, समझे। देखिए तो हम यूनिट वन स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका लिखा हुआ है V V I question B Ed first year दो हज़ार इक्कीस, J.P.University Chhapra, course four language across the curriculum unit one. देखिए यूनिट वन में आपका एक फिक्स क्वेश्चन है, आपका एक क्वेश्चन भाषा से रहेगा ही रहेगा। तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम के प्लेलिस्ट में आपको इसका वीडियो मिल जाएगा कि भाषा से आप क्या समझते हैं, भाषा के महत्व एवं कार्य को विस्तारपूर्वक बताएं। देखिए बहुत V.V.I question है। देखिए भाषा से रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कोई क्वेश्चन पूछे भाषा का अर्थ परिभाषा आपको लिखना ही लिखना है, समझे। तो ये पढ़ ही लीजिएगा कि भाषा से आप क्या समझते हैं, भाषा के महत्व कार्य को विस्तार एकदम दिमाग में रखिएगा, ये क्वेश्चन हमको पढ़ना है, समझे।
लिखा हुआ है what do you the mean by language, write in the detail the importance and function of language. देखिए कह रहा है यहाँ पर कि जो इंग्लिश भी पढ़ दिए है कि भाषा का जो भाषा से आप क्या समझते हैं, भाषा के महत्व कार्य को विस्तारपूर्वक बताएं। दूसरा क्वेश्चन आपका है कि भाष बच्चों के भाषा सीखने के संदर्भ में चोमस्की या स्किनर या पियाजे के सिद्धांत का वर्णन करें। देखिए यहाँ पर आप समझिएगा कि देखिए जो आपका दूसरा क्वेश्चन जो पूछता है इसमें से फिक्स है आपका एक रहेगा ही रहेगा, आपका चोमस्की दे या स्किनर दे या पियाजे दे, क्योंकि 2020 में आपका वाइगोत्स्की पूछ लिया है। इसका वीडियो हम चारों का वीडियो डाल देंगे, स्किनर के अनुसार बच्चा भाषा कैसे सीखते हैं, इस चोमस्की के अनुसार कैसे बच्चा भाषा सीखते हैं, पियाजे के अनुसार कैसे सीखते हैं, तो इसके बारे में हम आपको एक सेपरेट वीडियो बता देंगे, समझे। तो एकदम आप दिमाग में रखिए, ये क्वेश्चन आपके यूनिट में रहेगा ही रहेगा कि बच्चों के भाषा सीखने के संदर्भ में चोमस्की पूछे या स्किनर पूछे या पियाजे पूछे, फिक्स ही क्वेश्चन रहेगा रहेगा, समझे। तो ये पढ़ लीजिएगा, how children learn language with special reference to Chomsky और स्किनर और पिगट, समझे। मतलब किसी में मतलब तीनों में से कोई एक आराम से आपको दे देगा, समझे। तीसरा क्वेश्चन है कि अर्जित भाषा और सीखी भाषा से आप क्या समझते हैं, अर्जित भाषा एवं सीखी भाषा में अंतर कह रहा है कि what do the mean by acquiring language and learning language, difference between acquiring language and learning language. कह रहा है कि अर्जित भाषा और सीखी भाषा से आप क्या, इसका भी वीडियो आपको जो लैंग्वेज अक्रॉस का जो प्लेलिस्ट है उसमें जाइएगा तो अर्जित भाषा और सीखी भाषा वाला आपको वीडियो मिल जाएगा। तो यूनिट तीन में आप ये तीन क्वेश्चन पढ़िए के जाइएगा, एकदम फिक्स है आपका, ये तीनों ही क्वेश्चन रहेगा, समझे। तो इसीलिए तीनों क्वेश्चन आएगा तो आप तीन इसी से लिख दीजिएगा, दो बचेगा दो यूनिट से, समझ रहे हैं ना। तो भाषा से आप क्या समझते हैं, एकदम ये जाके मतलब आप ये पढ़ ही लीजिएगा भाषा से क्वेश्चन। दूसरा पढ़ लीजिएगा कि बच्चा बच, बच्चों के भाषा सीखने के संदर्भ में चोमस्की, स्किनर या पियाजे के सिद्धांत का वर्णन करें। और तीसरा पढ़ लीजिएगा अर्जित भाषा एवं सीखी भाषा में से आप क्या समझते हैं, दोनों में अंतर स्पष्ट है। तो यूनिट वन हो गया, यूनिट टू में आते हैं। देखिए यूनिट टू में लिखा हुआ है कि नहीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। देखिए विद्यालय भाषा और घर की भाषा, ये भी एकदम पढ़ लीजिएगा, आएंगे आएगा एग्जाम में, समझे कि स्कूल लैंग्वेज और होम लैंग्वेज क्या है। दूसरा है कि बहुभाषी कक्षा यानी मल्टीलिंगुअल क्लासरूम, ये भी पढ़ लीजिएगा। तीसरा है पाठ्यचर्या में भाषा की महत्ता यानी importance of language in curriculum. तो ये तीन में से कोई दो आपको लिखना है, समझे। तो आप तीनों क्वेश्चन देख लीजिए कि विद्यालय भाषा घर की भाषा क्या है, समझे, बहुभाषी कक्षा क्या है, तीसरा पाठ्यचर्या में भाषा की महत्ता। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन इसमें दिए हैं कि भाषा ज्ञान के निर्माण में कैसे मदद करती है, उचित उदाहरण सहित व्याख्या करें। मतलब how language help in construction of knowledge, explain with the suitable example. ये भी आप पढ़ लीजिएगा कि भाषा ज्ञान के निर्माण में कैसे मदद करती है, उचित उदाहरणों सहित व्याख्या करें। और छठा आप पढ़ लीजिएगा कि संपूर्ण पाठ्यक्रम में भाषा से आप क्या समझते हैं, इसकी भूमिका और महत्व उदाहरण सहित वर्णन करें। यानी करें कि what do the mean by language across the curriculum, describe it role and importance with example. तो इसमें भी तीन क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, आपका इसमें से दो क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, समझे, मतलब दो क्वेश्चन तो आपका रहेगा ही रहेगा, समझे।
आइए अब देखते हैं यूनिट थ्री। देखिए यूनिट थ्री में तीन को क्वेश्चन दिए हैं ना, तीनों क्वेश्चन एकदम फिक्स है, आएगा आएगा, समझे, एकदम फिक्स है आपका आएगा कि भाषा के संबंधित कोठारी आयोग की अनुशंसा का वर्णन करें, सॉरी कर भाषा से संबंधित कोठारी आयोग यानी उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ की जो भाषा के संदर्भ में जो कोठारी कमीशन बताया हुआ था उसका वर्णन करना है। आप जानते हैं कोठारी कमीशन चौंसठ छियासठ में उन्नीस सौ चौंसठ में बना था, छियासठ में अपना रिपोर्ट छुटा, समझे। तो वही करा कि discuss the recommendation of Kothari commission, यहाँ पर उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ लिख दीजिएगा, इंग्लिश वाला में हम छूट गया होगा, यहाँ पर लिख दे उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ रिलेट, रिलेटिंग द लैंग्वेज, मतलब लैंग्वेज के संदर्भ में। इसमें दूसरा क्वेश्चन दिया है आठ नंबर कि भाषा के संदर्भ में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 350 ए का उल्लेख करें, यानी explain the article 350 of Indian constitution in the context of the language, मतलब कह रहा है कि भाषा के संदर्भ में भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो ती-, जो तीन सौ पचास ए है उसका उल्लेख करना है। और नौवां नंबर क्वेश्चन दिए हैं आपका कि पी ओ ए उन्नीस सौ बानवे का वर्णन करें, discuss the P O ninety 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 two. देखिए पी ओ ए क्या है कि जो उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासी में जो नई शिक्षा नीति है, सॉरी उन्नीस सौ छियासी का जो नई शिक्षा नीति था उसका संशोधित रूप है, मतलब संशोधित शिक्षा नीति पी ओ ए है उन्नीस सौ बानवे। तो इसका भी वीडियो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, समझे। तो इतने क्वेश्चन आप पढ़ के जाइएगा, आपके एग्जाम में इतने क्वेश्चन आएगा, समझे। तो हम फिर से बता देते हैं कौन कौन क्वेश्चन पढ़ना है। पहला यूनिट में आप भाषा पढ़िए के जाइएगा। दूसरा क्वेश्चन इसमें पढ़ लीजिएगा कि चोमस्की, स्किनर और पियाजे के संदर्भ में भाषा बच्चा कैसे सीखता है, ये भी पढ़ लीजिएगा। अर्जित भाषा सीखी भाषा, तीन क्वेश्चन आप पढ़ के जाइएगा किसमें, तो आप यूनिट वन में, समझे। ये तीन क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा, समझे। आइए अब यूनिट टू में आप ये पढ़ लीजिएगा विद्यालय भाषा और घर की भाषा, मतलब स्कूल लैंग्वेज और होम लैंग्वेज, बहु-, बहुभाषी कक्षा और पाठ्यचर्या में भाषा की महत्ता और भाषा ज्ञान के निर्माण में कैसे मदद करता है, उचित उदाहरण सहित व्याख्या करें, ये पढ़ लीजिएगा। और यूनिट थ्री में तो आप तीन क्वेश्चन जो दिए हैं कि भाषा संबंधी कोठारी आयोग की अनुशंसा और 350 अ का उल्लेख और ई पी ओ ए उन्नीस सौ बानवे प्रोग्राम ऑफ एक्शन, इसका फुल फॉर्म होता है पी ओ ए का उन्नीस सौ बानवे, पढ़ ही लीजिएगा, आपका यही क्वेश्चन आएगा। तो इसके बाद बहुत जल्दी हम क्या करेंगे, आपका कोर्स फाइव और कोर्स सिक्स और जो आपका मेथड उसका भी गेस कर देंगे, समझे। Thank you.